आध्यात्न में भक्ती पत्में एक बहुत बड़ा विश्वस्निय शब्द है विश्वास और बिना विश्वास के भक्ती नहीं होती यूँ कहें सरल सब्दों में तो भक्ती का आधार है विश्वास और विश्वास को जमाते जमाते विश्वास को विश्वास को विश्व करते करते एक लंबा समय लगाता है, फिर कुछ कालखंड बितने पर वही विश्वास और विश्वास में भी परिवर्टी थो जाता है, तो आज हम लोग चर्चा करेंगे, कि विश्वास क्या है, और हमारा विश्वास हम जिस पर विश्वास कर रहे हैं, ये समझें कर से कि हम सही जगा हम विश्वास कर रहे हैं, अब दस साली गुरु महराज पर विश्वास किये, वहां कुछ उंच नी चोगया, तो फुछ दस साली गुरु महराज के पास, कि दस महिना उस भगवान पर विश्वास स्थिर हुआ, वहां नहीं स्थिर ही मनकामना पूरु नहीं, तो दूसरे भगवान पर विश्वास, तो क्या विश्वास भी समय समय पर डिगता रहता है, या जब विश्वास हो जाता है, तो अडिग हो जाता है, माता सीता का विश्वास इस्थिर कैसे हुआ, श्री हनमान जी का विश्वास इस्थिर कैसे हुआ, कभीर तुर्शी या हमारे पुझे गुर्देव भरवान का विश्वास कैसे इस्थिर हुआ, विश्वास सब्द ही आपको परमात्मा तक ले जा सकता है, या स्वयम का नारायन पर विश्वास कैसे हुआ, तो प्रतम हम लोग विश्वास सब्द का साथिक अर्थ जानेंगे, किसी दी चीज का अगर अर्थ आपको जानना है तो पहले साथिक अर्थ समझना पड़ता है, विश्वधन वास बराबर विश्वास, अगर संधी विच्छेत आप इ विश्वास, अब पूरे विश्व में, पूरे प्रम्हांड में उस प्रमात्मा का वास है, इसलिए इसका एक नाम बासुदेव भी है, और जब यह आपको महसूस होने लगे, उसी दिन से समझिये कि आपका विश्वास प्रमात्मा में इस्थिर हो गया, वश्वामी तोसी आपका विश्वास प्रमात्मा में इस्थिर हो गया, जब उन्हे आभास होने लगा, के सियाराम में सब जग जानी, करह प्रनाम जोरी जुवतानी सियाराम में सब जग जानी, सब जगर सियाराम पुरे विश्वधनवास, हर जगर सियाराम का वास दिखने लगा, विश्वास के पहले आप जो भी भक्ति कर ले हैं, वह एक विश्वास की प्रवेशिका की भक्ति है, पुज्य दादा गुरु महराज जी पूरे गाओं में प्रधिर प्रधात भेरी करते थे, धोलत जाल मजीरा ले करके अरे राम, अरे कृष्ण के करम पावन प्रार्थना मंत्र को ग्रामीडों के साथ आगे आगे जगते हुए पूरे गाओं की परिक्तिमा करते थे, आज भारत वरस में तमाम ऐसे गाओं है, जहां मैं लाता हूँ यहां से पीछे ही तमाम गोतीम गाओं है, जहां पर भगवान की परिक्रमा सुबह शुबह होती है, पूरे गाओं को लोग गोठते हैं, पहले भारत में ऐसी परंपरा थी, आज तर तो आज वजे सुपिये को तो यह क्रम कई वर्स तक चला, एक दिन ऐसा हुआ कि दादा गुरु माराज भजन में बैठे और बैठे ही लगे, ज्यान पुटा ही नहीं, कोई जगाया ही नहीं, सबसोचे माराज भजन में बैठे हैं, और सुबह हो गई, आज खु़ा जद देखे तो अरी तो सुबह हो जगे अजियाला एक आर्ट मैंने प्रधात फेरी नहीं किया, नियम खंडित हो गया, भगवान की भक्ती जरूर करते थे, लेकिन भगवान का विश्वास पूर नहीं था, पूर विश्वास उसी दिन हुआ कि नहीं इस्वर है, भगवान है, सुबह उस टोला से दो आदमी गोले प्रभवान जी, आज आप किस रास्ते से निकल गए, बड़ी मधुद्वनी में आवाज आ रहे हैं कि, आप आज किस रास्ते से चले गए, दादा गुरु मराज के आत्रों बैही नहीं कि ही लोग किसी तरह का रहा है, जब कही टोला से एक ही बात लोगों ने कहा, त सोचा नियम न खंडित हो पाए, इसलिए मेरी आवाज में भगवान पुरे जाओं और किर्तन कर दाले। विश्वास हो गया कि, जो मैं भक्ति कर रहा हूं हो सही है, नंदा नाई की भी कहानी मैंने आप लोगों को कही बाल सुनाया, कुझी रुद्य भगवान के मुक से भ ही भगवान, तो विश्वास का मतलब जब भगवान स्वयन सर्टिफिकेट दे है, हमारे पुझ्य पुर्दे भगवान यथार्थ गीता के प्रनेता स्वामी जी, डादा गुरु माराज भी सरण में आये बहुत दिन हो गया था, तो बिरात रूप का पुझा कलते है, स्वास्थान में जनम भूमी होने के कारव भगवान क्रिष्ण के विरात रूप में पुझी गुर्देव का जैसा मेरे पीछे लगा हुआ है विरात रूप का चित्र, इस रूप में बड़ी आस्था थी स्वामी थी, माराज दादा गुरु माराज के बतारे रे नियम यम प्रत्या धारना ध्यान समाधी पर बिल्कुल चल रहे थे, लेकिन अस्थ विश्वास के तरब ही पर रहे थे, भक्ती कर रहे थे, भगवाने सर्टिफिकेट नहीं दिया, तो एक बिलक्या हुआ पुझी भुडे बढ़्यान अनुभों में देखते हैं, ध्यानस्त बैठे तो वहीं बिराद रूप के मुर्ती का ध्यान कर रहे थे, ध्यान में देखा कि दादा गुरु महाज के सर पे कृष्ण महवान वाला में पुझ जाते चितिकिया, पासुरी चितिकियो, तब मन में विश्वास हो गया, जिन महापुरूस की भक्ती कर रहा हूं, वो तक दूभी प्रक्रदीना, तमाम महापुर्शों का विश्वास इसी तरह से जब भगवान सरंसर की ठिकेत दे दे, किसी के कहने पर नहीं, कोई आपको आके कह देखी हूं, बाबा बड़े अच्छे है, वह धामने चलो, वहाँ बढिया है, वहाँ सर्मन कामना पुड़ा ह हो जाता है, वहाँ नारियल बांगो, वहाँ चुननी बांगो, सब भार्तु बाद है, बपरास है, अभवान जब तक स्वयम सर्टिफिकेत न देदें, तक तक विश्वास इस्थिर होता ही नहीं है, माता सीता धनुस यज्यचर रहा था, इधर उधर विश्वास उनका जा रहा था, जग प्रभु स्रीराम के चन्मों में विश्वास हो गया, भगवान ने अपनी कृपा दिखाई भपमिस्पय का हा, भगवान स्रीराम की अनन्य लोक्त दम ढो, तो ये विश्वास आपको प्रभु स्री राम के प्रती हन्वान जी का, विवीशर को विश्वास तब होता है भरोसा कहें विश्वास कहें बात एक ही है जब हनुमान जी जाते हैं और दर्सन देते हैं विवीशं को तो विवीशर जी करते हैं कि हनुमान जी अब तक तो हमें विश्वास नहीं था भरोसा नहीं था कि राम जी मिलेंगे इतना दिन मैं केवन राम राम औरम ही जट रहा था लेकिन अब मोही भाग धरोसह नुमन्ता बेनुहरी कृपा मिल ही नहीं संता अब राम जी मिल जाएंगे इसमें मीर संदेय नहीं कोई संदेय नहीं आज से पूर विश्वास हो गया तो आप गीता परो रामायं को शुदर साम राम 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 ओं ओं जट रहर जहां भी भगवान जाके विश्वास कराएंगे भगवान अपनी मवजूदगी दर्ज कराएंगे कि मैं हूँ तुम भगड़ाओं मैं आगया हूँ ऐसे चलो ऐसे उटो ऐसे बैटो कुछ यह गुदो भगवान काते हैं कि जब भगवान हिल्दे से रती हो जाते हैं तो साध़क को विश्वास हो जाता है और भगवान इसलिए मानस में गुष्वामी पूसिदा जी ने विश्वास को बताया है कि बटु दिसवास अचलनी जधरमा तीर थराज प्राग सुठवर्मा बिन विश्वास भगति नहीं तेही बिन द्रवहिन राम बिना विश्वास के भट्टी हो ही नहीं सकती बिना विश्वास हुए आप देधी दर कर रहे हैं, वो केवल एक भक्ती का प्रयास है, भक्ती उसी दिन से आपकी प्रागंब होती है, जिस दिन से विश्वास हो जाए, यह आपको समझ में आ जाए, कि वो विश्वनेवास करने वाला परमात्मा हमको देख रहा है, हमारी कर रहा है, और वो ही एक अस्तर आता है, उसके पहले हजारों लोग विश्वास जमाने के लिए परे हैं, फिर भी विश्वास भक्त का जमता ही नहीं है, दस दिन जमेगा एक रहमा दिन विश्वास खंडित हो जाएगा, दस साल जमेगा विश्वास खंडित हो जाएगा, लेकिन जब रियल में, एक्चुल में विश्वास भगवान अपनी मवजूदगी दर्ज करा देंगे, उस विश्वास को फिर कोई खंडित नहीं कर सकता, फिर आपको लाख दुख्रा जाएगा, जब अलाद ने ये देख लिया, एक डाली से उन्हों ने एक फुस्प को तोर दिया, और वह फुस्प नीचे गिर गया, तो बच्चों ने कहा, क्या तुमारे भगवान में सकती है कि इस फुस्प को जोड़ देगा, तो बुले भाई, अभी तक तो हमने भी नहीं देखा है, अब देख लेता हूँ, तुरत लगे जबने भगवान के नाम डाली से पू चूटा हुआ पूल जोड़ सकता है, तो फिर हमें कौन मार सकता है, हमारी के उपड़ भगवान के अच्छा करें, फिर माता से अपने पड़े पे महिया घबराओ मत, कया दूसे, तुम घबराओ मत, माता, मुझे ये कुछ नहीं कर सकता, मुझे विश्वास हो बिया है कि म भगवान रच्छा करें, हर्मान जी से, हर्मान जी को कून विश्वास राम जी पर कभ हुआ, हर्मान जी जब पूरा महाभारत, पूरा राम रावन युद्र अंक हो गया, समापन हो गया, तो हनवान जी सहित पूरे सुब्रीव, सब लोग बानरी सेना भगवान के साथ अयुद्या आ गए, नल नील अंगर्द सब, तो जब भगवान ने सब को पूरस्कृत किया, तो सब को माला अंग वस्कृत रिप्यादी, तो हनवान जी को भी एक मोती की माला दू, हनवान जी लगे उसको फोर फोर के देखने, दाटे से, तो सुब्रीम जाके डाटे गुले, तुम बताओ, बंदर जाक का विजटी कराओगे, हम लोग को तो भरवान अपने खाने गुजरेश से मंगा के दिये, तुम को अपने गर्दन की माला दिये, तुम फोर फोर के, सब यह दे कहेगा कि बनरे के हाथे मरीय चुली केतना देरी रहेगा, फार फूल के फेट देगा, विजट कराओगे, तो अनुमान जीने का, नहीं महाराज, मैं तो यह देख रहा हूँ कि मेरे सीता राम इसमें हैं कि में, बोले वो बड़ा विश्वास किये हूँ, सब जह सब देखे राम रतों वही रखते बोले हां तुभे तुम्हें दिल में हैं, बोले अभी तक तो नहीं देखा हूँ, अभी तक हमें विश्वास में, आज हम चील चाहिबे देखे लेते हैं हैं कि में, तक देखे तो भगवान उसी मुत्रवश होगे, विश्वास होगे इसको आप याद रखिये के धीरज धरम मीत्रय रुनारी मी आपतर कायर परखिय ही चाहिए धीरज, आप कितने धैरेवान हैं, इसका प्रतिच्छा, इसका विश्वास तब होगा जब आप पर दोजी प्रतिज आएगी आप कितने धैरेवान हैं, कितने धैरे से काम आप ले ले रहे हैं कितने लोगों के अपने धैरे को खो बैटे, अर्जुन के साथ घटना गटी तो इसका पुत्र अर्मन्यू मारा गया तो धैरे खो बैठा, वबान का धीरस से काम आप मैं हून, कह नहीं प्रभू कर जब तक उसे मार नहीं मुँगा, तब तक चितारो भर कर नहीं भाल पाउंगा भर्वान का धैर नहीं हो, उसी तरह धरम, धरम की परिच्छा आप कितना भर्वान पर विश्वास करते हैं, भर्वान अपना विश्वास आप पर दर जिकर आएंगे, कब जब विपत्ती आएगी। जब विपत्ती आए तो भवरान है नहीं है, आपकी मदद कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, आपके उठा बैठा रहे हैं, नहीं बैठा रहे हैं, तभी विश्वास होगा जब विपत्ती आएगी। थीरा धरण, मित्र यरु नारी, मित्र की भी परिच्छा तब यतारो चार फर पुदर यो पिर के तो guys groupya, बचा लेगा और मारी के भी परिच्छा तभी णारी पर आप कोण अभिश्वास करिए, जब आपको विपर्थ साथ को मैंतुँ है। कि विपक्त्थ में ही। जब माता द्रोपदी पर भी पत्ती आई, तब एने समझने आया कि कितना कृष्ण भवान की कृपा उनको उपर है, तो विश्वास, ये विश्वास बड़ा पवित्र सब्द है, लेकिन आज का लगा विश्वास कैसा है, एक दृष्टान से हम बताएंगे, कि किस तरह से दुनिया में और विश्वास मिलिया जाता, जैसे आप गारी खरिदने जाते हैं, सर प्रतम वहाँ पर आपको विश्वास मिलिया जाता है, आप जैसे ही इस गारी पर पुड़ा विश्वास कर लेते हैं, फिर तब उसके बाद आपको ये टेक्स, और टेक्स, भरना टेक्स लूप लिया गया थे, उसके बाद आपको रोड टेक्स भी देना है, तोर टेक्स भी देना है, और उसके बाद को इंकम टेक्स भी देना है, और उसके बाद को जी अस्टी भी देना है, या सस्टी भी देना है, और उसके बाद थाना में गारी पकड़ा गई, तो बेल भी करा अब किसी को दाब दिये तो फिर पजा सजार हो देना हो और महिने महिने इंसुरेंस देना है लेकिन सुरू में लेने जाएंगे तो विश्वास में कैसे ले लेता है। आज ये हर संस्थाओं में लगब लगब ज़्यार बाहरी दिख रही है। वहाँ सबसे आपको विश्वास मिलिया जाएगा। उनको खुड़े भगवान नहीं मिलें ताथ प्रतांस मिल जाएगे। नाथे सीता राम विराज एक कान में गोरत लटके। हाथ में जग जीवन स्वामी नीचे मुहम्मद है। एक चेला था तरवेया कहा के भाई हुमको भगवान कैसे मिलेंगे गुरु जी। बोले देखो विश्वास करो और चंदन टिक्का लगा लुए एक महीना रहा। बोले महाराज कुछ भगवान के बारे में समझ भूज नहीं आ रहा। बोले रहें चंदन लगा लिया बस बुह भगवान है। अब नहीं भगवान कैसे ओपर। तो माथे सीता राम विराजे तो वहां से दखागे दर यहां हम रहेंगे तमको भक्ति भजन नहीं मिलेगा भगवान में मिलेगे। तो चला गया गोरख नात संप्रदाय में। तो वहां पर गया तो वहां गुरु माराज बोले देखो विश्वास करो अब कान छेदा लो और इसमें कुंदल पहिले भगवान मिल जाएंगे। कान में गोरख लटके देदू नहीं ना गोरखो नात के लटका के कान में घूमा। तो जब कुछ भगवान की अनभूज नहीं हुई तो फिर गुरु मारा से का प्रभू कुछ तो समझ में नहीं आ रहा है, मन बस में हो ही नहीं जाहा है। कान शेडा लिया वस हो गया। वह I Snooj के फेक के चल दिया। तो हाथ में जग जीवन स्वामी पहले वह जग जीवन संबरडाय थ। तो गए वहाँ पर जग जीवन स्वामी के आश्रम ने, तो वहाँ हाथ में करिया करिया, ळागान पइना दिया। उसके बाद भजम करो, विश्वास करो, भगवान मिल जाएंगे, एक आग दू महिना वहाँ भजम किया, विश्वास किया, कोछ अनुभाव में नहीं दिखा ही तरा, तो देखा कि हिंदू में कुछ नहीं हो रहा है, तो चल गया मुसल्मान में, नोच नाच के पुल दे, तो विश्वास में केवल लोग लेते हैं, लेकिन विश्वास का जो क्रतिपल भगवान है, वो नहीं दे पाते हैं, श्रद्धा इस्थि नहीं कर पाते हैं, वो तो कभी समझ में आएगा ज़र स्वयम भगवान एजे प्रूब कर दें, तो एक पंडी जीते उनको तीन विटिय तो तीन बिटिया थी तो तीनों बिटिया की साधी तो सब पर वे करता है तो पौली बिटिया की जब साधी हुई पन्धी जी के साधी का डेट पड़ा तो जाइस्वाल जी कहा गए टेंट पंदाल सब किये, तो टेंट पंदाल में पांच बाल्टी, पांच कल्चूल, कराही सब कुछ ले आए, और ले आए तो उसके बाद जब लुटाने लगे, तो दस बाल्टी, दस करा, जितना ले गए थे समाल सब दूना दूना लवटा दिये, तो जैसवाल कहा पनी जी, आप ले गए थे पांच लवटा रहे हैं दूना, बुले रहे, ऐसा बर्तन दिया कि वहां जाके बच्चा दे रहा था से, एक बल्टी दिया तो दो बल्टी हो जैसवाल जी तो जैसवाल जी गड़े जरूर चल जाया पनी जी दूसरी बिटिया के साधी सेत हुआ, बोले नहीं अभीत नहीं हुआ है, बोले होगा तो हमको खवर करिएगा, हमको सेजा तो मोका जरूर दिजियेगा, पडि जुझे जरूर जो जो घबड़ाओ मत. सबना के रखा दें पांडी की तो दुबना हो जाता एक चादी के बल्टी तो दूर चांदी आएगा लगण जैसे जैसे जाए स्वाल कितंपम फन सुर्ण व्रतम गई पंदी जी फिर दुबना दुबना परचाया है। अब और खूस बुला इस बार तीसरी बिटिया साधी में तो सोने का सारा सामान देंगे। बोले ज़िए पंदी जी कहां जाने के बाद हमर बच्चा देने लगता तो बढ़ियां है। सोना का भगवना, सोना के बलती, सोना के कल्चुल सब बना के रख ले था। जैसे ही साधी हुआ तीसरी बिटिया का दे दिया। अब सुबर हुआ जब पंदी जी जहां साधी हुआ था वहीं अंधना में गर्द्रा खनवा किया पूलू। जितना सोना खकार के, ऊपर से माटी भर के, गोबर से लिपवा के, चौका पुर्वा के बैट के राम राम जपने लगे। माला लेकर लेट हुआ ज़र धन्टा दू धन्टा तक बनिया के खरेजा धनिया निया। बीपी हाई होने लगा के भाई तगरी था इस टील चांदी दे गया कहीं सोना अगर दू बार तब तो सारा हमारा जिनगी भर के कमाई और इंट्रेस्ट पर लेकर बना के दिया। पंदी जी आज लेट काय कर रहा है दू गंता हो गया रोग तो पुरत पहुचा देता था। चरपाज गंटा बितने के लाज पंदी जी के घर को पहुचा बुझे पंदी जी बरतन आपने पहुचाया नहीं। तुने रस शुगा इसा बरतन दे लिया इस बार के सब आउते आवग पूल बरतन हों मर गया तुमर। अब तुमर। बरतन के हम सराद करेंगे बितिया के जिया करें। सारा बरतन का सराद करके देखो। तुमर्द शीटा राम, सीटा राम, राम, राम जख रहे हैं, आला हम यह स्था। तब सेठ जी जो सवाल जी fra बूले रे पड़ी अब बैंटनों मरता है, भुले जब बत्क स बच्चा प्ज़ाइक्नकर सकता है, तो बुले हम से बूले राजना के पास जाकर केस करें हम लग लेंगे केस गया राजा को केस किया राजा ने पर्मी जी को बुले बात क्या है बुले राजा साथ इस टील का जब इसने दिया तो हमने दूना-दूना करके दिया तो एक को बार नहीं कहा कि बर्तन बच्चा देता है का चांदी वाला दिया तो हमने दूना-दूना कर अब अच्छा अधी तीसरी बार हमने सोना, इसका ले आया हम, अब मर गया हम क्या करें, तब राजा बढ़ीते से दाटा सेठ को भूले जब सेठ, बरकन बच्चा दे सकता है, तब मर नहीं सकता है, पंदी जी ठीक करें है, तो अब उसको लूटने के लिए पहले विश्वास में लिया गया, अब तब उसके बाद उसका दर्दमे कातनी जितना हमाई कमाई का सब खत्तम, तो इसी तरह से हर जगह, हर छेत्र में, आप प्रोपर्टी में जाईए, आप बिजनस में जाईए, आप जोब में जाईए, हर जगह, 90% मिनिमम लोग मिल जाते हैं, जो आपके विश्वासी होने का फाइदा उठाते हैं, तो ऐसे ये विश्वास नहीं है, बलकि इसको हमारे भारत में विश्वास घात कहा जाता है, ये विश्वास घात है कहीं में कहीं से, पहले आपको विश्वास में लेता है, फिर आपके साथ विश्वास घात करता है, भगवान जब जंगल में गए तो मुरीगा लोग लाल कपड़े देखते थे तो भगवान के पास अपने चल जाते तो बहेलियों ने देखा कि लाल कपड़ों में बड़ा विश्वास है इन मुरीगों का, कि ये हमारा कुछ नहीं भी गारेंगे, तो जितने बहेलिया थे वो भी लाल क बड़ा पानने लगे, तो मुरीगे आजाने बड़ा में सोचिक आई तो वहीं भगवाने जा रहे होंगे रामय जी जा रहे है, तो वो सब पकर के जाली में बंद करने तो, फिर चमरा उखाल उखाल के देश के, फिर मृगे डरने लगे, इसलिए विश्वास के नाम पर व रहीम के बंदे, करते आज फरेब के धंधे, इन्ही की काली कर्टूतों से मुल पर आये मसान, कितना बदल गया इंसान। तो पले वो विश्वास में लेता है, जैसे आप लोगोंने वो घोरा वाली कहानी सुनी होंगी, लांगल बंके जो दकाहित घोरा चीन लिया, तो वो पहले विकलांग का विश्वास लिया गया, विकलांग को लोग विश्वास करता था, अब वो बदकाहित जो था विकलांग बन गया, फिर पीछे बैठ गया, फिर छूडा भिडा गया, और फिर घोरा लेके बाद गया, तो मैंने कहा देखो, तुम घोरा को मेरा ले लिया, कोई बात नहीं, लेकिन तुम किसी से यह मत कहना है कि मैं लांगड़ बन करके इस गोड़े को लूटा हूं, नहीं तो लोग लमड़ों पर विश्रास करना बंद कर दें, तो इसलिए धर्म का चोला पहन के, या किसी भी अच्छे सम्मानित पद या अच्छे सम्मानित ब्रसा करके, किसी को विश्वास में ले करके, अगर आप उसके साथ विश्वास घाद करते हैं, जैसे कितना भी नजजदी की आदमी आप से आपका OTP माहिए आप देंगे क्योंकि ऐसे तमाम विश्वास घात हो चुके हैं कि वह पीपी मान करके आपका माले गायब कर दिये। कितना भी नजदी की आदमी वह करके पूछे कि आप कहा हैं तो यह जट्रोक्रेशन कोई नहीं बेचता। क्योंकि तमाम ऐसी घटनाएं घटित हो गई हैं क्योंकि ऐसे तमाम चीजों पर लोगों का विश्वास उठता चला गया। आज ट्रेन में आप कितना भी जाएं जहाज में कहां कितना भी जाएं कोई भी विश्कूर देगा आप खाते हैं नहीं खाते हैं। क्योंकि वहां से विश्वास के नाम पर विश्वास घात हो पर अब ऐसे ज़गों से विश्वास उठता चला जा रहा। तमाम आध्यात्मिक केंद्रों में भी आप जाईए, तो आध्यात्मिक केंद्रों से भी लोगों का विश्वास उत्ता जा रहा है, क्योंकि विश्वास में लेके लोग विश्वास गात करते हैं, इसलिए आप ऐसे विश्वास में पड़े ही मत, जाएं ही मत, आप भजन करे गीता पढ़ें, रामायन पढ़ें, और राम, राम, ओम, ओम ये भगवान का परम पावन नाम है, इसको सुबह साम अपने घर पे ही बैटके जपें, भगवान एजे प्रूफ, भगवान ही प्रूफ कर देंगे, मैं हूँ, मैं तुमारी मदद कर आऊँ, मैं तुमारे साथ मैं पाच्छा लागे हरी फिरें, कब हुन छाडे साथ, जहां भगत मेरो पग धरे, तहां धरू मैं हाँ, भगवान साथ साथ चलने लगेगे, फिर माता मीरा की तरफ इस भी मिलेगा, तो अम्रित हो जाएगा, ठोकर भी लगेगी, तो भूल में बदल जाएगी, तो कि साथ साथ होगे, इसलिए भगवाने, जब कर दें कि मैं हूँ बेटा, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तवर द्रिह विश्वास करो, अबादी किसी व्यक्ति के कहने पर, किसी दलाल के कहने पर, किसी मनुष्य के कहने पर, आप अगर विश्वास कर रहे हैं, तो कुछ काल के ब बिश्व धन्वास बराबर विश्वास, और परमात्मा अपनी उपस्थिति आपको पूरे विश्व में धर्साने लगे, उसकी कृपा हर जब आपको नजराने लगे, तो समझे कि आपका विश्वास इस्थिर हो चुका है, आप वास्त्रीक विश्वास करने वाले हैं, बत विश्वास अचल निज धर्मा तब आपका धर्म जो है वो अचल हो जाएगा फिर ऐसा नहीं कि 10 सार मारा आप विश्वास आपका टूथ जाएगा नहीं बलकि धुरू की तरह प्रलाज की तरह मीरा की तरह शबरी की तरह सुतिचर की तरह अगस्त की तरह कुझे गृद्यो परवान की तरह दादा गुरू मराज की तरह अव विश्वास सोध्य नहीं होता जाएगा मजबूत ही होता जाएगा बोनिये स्री सद्गुर्णेयो भगवारन की जो